सो साल बाद एक साथ बनने जा रहा बुदादित्य और लच्मिन आरायन योग कुछ रासियों के बदलेंगे दिन मीन रासी में शुक्र और बुद्ध ग्रे की यूती से लच्मिन आरायन राजियोग तो शूल और बुद्ध की यूती से बुदादित्य राजियोग का निर्म आइए जो तिस आचारे से जानते हैं वह कौन सी लखी रासियां हैं जिनका किस मत बदलने वाली है लगश्मी नारायन योग और बुधादित योग एक चांट एक रासी में बनने जा रहा है मीन रासी में लख्षमी नारायन योग और बुधादित योग बनने जा रहा है जो कुछ रासियों के लिए अती सुग रहेगा और लावधायक रहेगा दूसरे सब्दों में हम कहें इन रासी इन रासी के जात्तों के लिए ये धनवर्षा कारक योग बनाएगा दो अपरेल को बुध अपनी बकरी गती से मेंस रासी में संचरन करेंगे और नो अपरेल को बुध अपनी बकरी चाल के ही मीन रासी में प्रवेश करेंगे मीन में बुद्ध का सूर्य और शुक्र का यह संयोग जो है यह लक्षमी नारायन योग और बुदादिती योग बनाने जा रहा है। शुक्र और बुद्ध की युटी से लक्षमी नारायन योग बनेगा, उसूर और बुद्ध की युटी से उधादिती योग बनेगा, इसका लाव इन रासी वाले जातकों के लिए आर्थिक लाव रहेगा, पंपन्दता रहेगी, प्रमाज में सम्मान की ताफ्की होगी, पत तर्फ राती के लिए दोनों योग लाब करत रहेंगे निवेस के लाव होगा जया पारव करने वाले व्यापार व्यावसाय हैं इस में इनको आकस्मि चुरूब से लाव की लाव कि ळापती हो तक्ति है आएके नए श्रोथ इनके लिए बनेगे मीन रासी के लिए यहाँ योग कर्म भाव बन्ने जा रहा है अरतार यह कारोवार나 कारोबार कर रहा हैं नोकरी कर रहा हैं इन सभी भेट्रों में इस स्टाओर का कारे गर्बाले जो जातक हैं, उनको आर्थिक लाव, व्यापार में लाव, नोकरी में उन्नती अब साथ सभी प्रकारस उन्नती के इनकी योग रहेंगे पीसरी रासी है श्मरासी श्मरासी के लिए यह लख्षमी नारायन योग को दादित योग बनने जा रहा है इनकी मनोकावना पूर्ण होगी सत्रू परास्त होंगे कोर्ट केटेरी या अन्य शेत्रों में इनको बिजे की तापती होगी प्यापार व्यावसाय में भी लाव की तापती होगी नवीन बाहान भूमी भवन श्यादी के संपत्ती के योग भी इन रासी के जाश्मों के लिए बनेंगे